एमएस एक्सेल में VLOOKUP function data pull करने के लिए बहुत ही यूजफुल है, लेकिन क्राइटेरिया के साथ या फिर डायनामिक डेटा में कुछ कुछ सिचुएशन में VLOOKUP function fail हो जाता है। इस तरह का हॉरिजॉन्टल डेटा से अगर वर्टिकली डेटा पुल करना होता है तो VLOOKUP data पुल नहीं कर सकता है और यहीं पे getpivotdata function बहुत ही यूजफुल हो जाता है। अब ये getpivotdata function होता क्या है? जैसे कि सुनने में ही पता चल रहा है, getpivotdata function pivot table से डेटा पुल करता है, चाहे कोई भी फॉर्मेट क्यों ना हो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे getpivotdata function क्यों इतना यूजफुल है और ये किस तरह से अप्लाई किया जाता है, किस तरह से ये काम करता है। तो मैं हूं प्रसेनजीत और आप देख रहे हैं computorism. तो चलिए शुरू करते हैं और कुछ नया सीखते हैं। तो ये एक छोटा सा सेल्स डेटा है और इसके ऊपर पहले से ही मैं एक pivot table क्रिएट करके रखा हूँ, क्योंकि जैसे मैंने पहले ही कहा कि getpivotdata function सिर्फ pivot table से डेटा पुल करता है, ये डायरेक्टली सोर्स डेटा से डेटा पुल नहीं कर सकता है। इसलिए getpivotdata function apply करने के लिए सबसे पहले एक pivot table क्रिएट करना होता है। और इस वीडियो में मान के चलते हैं कि आपको पता है कि किस तरह से एक pivot table क्रिएट किया जाता है। अगर नहीं पता है तो ऊपर राइट साइड में आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, उसके बाद एक शॉर्टकट सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पे लेमन का जनवरी का सेल्स लाना है, तो कैसे लाएंगे? Is equal to get pivot data bracket start. सबसे पहले डालना होता है डेटा फील्ड। अब ये डेटा फील्ड क्या है? तो ये जो pivot table है इसमें क्या कैलकुलेट किया हम लोग? इसमें हम लोग सेल वैल्यू कैलकुलेट किए, मतलब इस pivot table में सम ऑफ सेल्स वैल्यू है, तो यही हो गया डेटा फील्ड। अगर आसान तरीके से समझे तो देखिए यहाँ पे जो हेडर्स है इसमें से जो भी हेडर वैल्यू में होगा वही हो गया डेटा फील्ड। जैसे कि यहाँ पे देखिए सेल्स वैल्यू में है तो ये सेल्स हो गया डेटा फील्ड। अगर सेल्स के जगह पे यहाँ पे इनवॉइस नंबर होता तो इनवॉइस नंबर हो जाता डेटा फील्ड। अगर इनवॉइस नंबर और सेल्स दोनों ही होता वैल्यू में तो ये दोनों ही हो जाता डेटा फील्ड। तो for the timing invoice number को हटा देते हैं और सेल्स को वैल्यू में रहने देते हैं। तो इस हिसाब से हमारे इस फंक्शन का डेटा फील्ड हो गया सेल्स। तो यहाँ पे लिख देते हैं डबल कोट के अंदर सेल्स और इसके बाद यहाँ पे डालते हैं कॉमा। नेक्स्ट क्या है? Pivot table. अब देखिए अगर इस सीट में एक से ज्यादा pivot table होता तो फंक्शन को कैसे पता होता कि कौन से pivot table से डेटा पुल करना है। इसके लिए जिस pivot table से डेटा पुल करना है उस pivot table के कोई भी एक सेल सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे देखिए इस pivot table से हमें डेटा पुल करना है तो इस pivot table का कोई भी एक सेल सिलेक्ट करेंगे। तो इसके लिए मैं pivot table का जो फर्स्ट सेल है इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ और इसको F4 press करके फिक्स कर देता हूँ। इसके बाद कॉमा डालते हैं। देखिए नेक्स्ट क्या है, field one, item one, field two, item two, ये सारे काइंड ऑफ क्राइटेरियाज है। तो फील्ड वन में क्या होगा, हम लोग सेल कैलकुलेट कर रहे हैं लेमन का। लेमन एक प्रोडक्ट है, तो ये अगर प्रोडक्ट फील्ड है तो प्रोडक्ट के अंदर एप्पल, पपाया, लेमन, बनाना, ये सारे हो गया आइटम। तो फील्ड वन में हम लोग लिख देंगे प्रोडक्ट।
Double quote close comma item में क्या लिखेंगे, लेमन। तो ये आप डायरेक्ट लेमन लिख भी सकते हैं या फिर इस सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे सेल रेफरेंस ही डालेंगे। अब देखिए ये जो सारे प्रोडक्ट्स है ये सारे एक ही कॉलम में है, तो इस कॉलम को फिक्स करना है, नहीं तो अगर हम लोग इस फंक्शन को साइड में ड्रैग करेंगे तो ये सिलेक्शन भी मूव हो जाएगा और फंक्शन में एरर आ जाएगा। अब अगर हम लोग ब्रैकेट क्लोज करके इंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेल वैल्यू आ जाएगा, लेकिन ये जनवरी महीने का सेल वैल्यू नहीं है, ये लेमन का टोटल सेल वैल्यू है। तो अब यहाँ पे हम लोग सेकंड क्राइटेरिया डालेंगे जो कि है मंथ के ऊपर। तो ब्रैकेट को हटाते हैं, फिर से कॉमा डालते हैं, फील्ड टू, फील्ड टू यानी कि क्राइटेरिया टू, क्राइटेरिया किसके ऊपर है, मंथ के ऊपर है, और फील्ड क्या होगा यहाँ पे, मंथ हो जाएगा। तो डबल कोट के अंदर मंथ, ठीक है, डबल कोट क्लोज, कॉमा डालेंगे। मंथ के अंदर देखिए यहाँ पे जनवरी, मार्च, अप्रैल, फरवरी ये सारे आइटम्स है, और यहाँ पे हम लोग को जनवरी का सेल कैलकुलेट करना है। तो आइटम में हम लोग ये सेल सिलेक्ट कर देंगे जहाँ पे ये महीने का नेम लिखा हुआ है, और ये जो सारे महीने का नेम है तो देखिए एक ही रो में लिखा हुआ है, तो रो फिक्स करना है, तो रो के आगे एक डॉलर साइन डाल देंगे। इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, तो देखिए लेमन का जनवरी महीने का सेल वैल्यू यहाँ पे आ गया। अब अगर साइड में भी ड्रैग करेंगे तो देखिए हर एक महीने का एक्यूरेटली सेल वैल्यू यहाँ पे आ गया। लेमन का अप्रैल का देखिए, अप्रैल का लेमन का देखिए यहाँ पे 72,561 रुपीज, तो एक्यूरेटली यहाँ पे सारे सेल वैल्यू आ गया। अब अगर इसे नीचे भी ड्रैग करेंगे तो देखिए हर एक प्रोडक्ट का हर एक महीने का एक्यूरेटली सेल्स यहाँ पे आ गया। मैंगो का फरवरी, तो देखिए यहाँ पे मैंगो का फरवरी जो है 36,068 रुपीज, तो देखिए एक्यूरेटली सेल वैल्यू यहाँ आ गया। अब इस फंक्शन का एक शॉर्टकट तरीका देखते हैं। हालांकि देखिए ये फॉर्मेट जो है ये थोड़ा चेंज हो गया, कोई भी फॉर्मेट क्यों ना हो, getpivotdata functions same तरीके से काम करता है और एक्यूरेटली डेटा पुल करता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे जानबूझ के ये फॉर्मेट चेंज कर दिया। देखिए इसका एक शॉर्टकट मैं दिखाता हूँ। यहाँ भी लेमन का जनवरी महीने का सेल वैल्यू लाना है, तो इसके लिए is equal to, इसके बाद pivot table में जिस सेल में लेमन का जनवरी महीने का सेल्स वैल्यू है उस सेल को सिलेक्ट करना है। तो देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे पूरा फंक्शन आ गया। इसके बाद आइटम जहाँ पे मेंशन किया हुआ है, देखिए ये मैनुअली यहाँ पे आइटम डाला हुआ है। अगर इस फंक्शन को हम लोग साइड में या फिर नीचे ड्रैग करेंगे तो एक ही सेल्स अमाउंट आता रहेगा, क्योंकि क्राइटेरिया हर एक सेल में एक ही रहेगा, ये ऑटोमेटिकली चेंज नहीं होगा। तो इसके लिए क्या करना है, सेल रेफरेंस डालना है। तो प्रोडक्ट का जो आइटम है वो कैसे सिलेक्ट करेंगे, इसको डिलीट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे लेमन लिखा हुआ है, इस सेल को सिलेक्ट करते हैं और ये सारे प्रोडक्ट्स देखिए एक ही रो में लिखा हुआ है, तो मतलब ये रो नंबर फिक्स करना है, तो सिक्स के आगे एक डॉलर साइन लगा देंगे। सेकंड क्या है, सेकंड क्राइटेरिया में इस सेल को सिलेक्ट करेंगे जहां महीने का नेम मेंशन किया हुआ है, और देखिए इसी कॉलम में सारे महीने का नेम मेंशन किया हुआ है, तो कॉलम फिक्स कर देंगे डॉलर साइन लगा के।
इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक्यूरेटली सेल्स अमाउंट आ गया। अब हम लोग इसको साइड और नीचे ड्रैग कर देंगे तो देखिए सारे अमाउंट यहाँ पे एक्यूरेटली आ गया। एक और खासियत दिखाता हूँ, देखिए अगर मैं यहाँ पे चेंज कर दूं, प्रोडक्ट को रो में लाता हूं और मंथ को कॉलम में लाता हूं, फिर भी देखिए यहाँ पे एक्यूरेटली डेटा आ गया है। अगर मैं यहाँ पे इनवॉइस नंबर भी वैल्यू में लाता हूँ, फिर भी देखिए यहाँ पे एक्यूरेटली सेल्स वैल्यू आ रहा है। मतलब pivot table में कुछ भी चेंज किया जाए फिर भी get pivot data functions accurately data pull कर सकता है। यही खासियत इसको स्पेशल बनाता है। तो ये एक बहुत ही यूजफुल एंड सिंपल फंक्शन है। I hope कि आप लोगों को समझ में आया कि किस तरह से get pivot data functions apply किया जाता है और किस तरह से ये काम करता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो आज के लिए इतना ही है, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ नया फंक्शन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।